Welcome back to another market analysis video. कल के लिए लेवल्स देखेंगे, Nifty BankNifty कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। कल Nifty फिन की expiry रहेगी तो उसको भी डिस्कस करेंगे। इसी के साथ में थोड़ा पोस्ट मार्केट एनालिसिस भी करेंगे, आज मार्केट ने कैसे बिहेव किया। Nifty में 15 मिनट कैंडल ओपन है, जैसा आप देख रहे हैं आज की ओपनिंग हमें कहीं ना कहीं बिल्कुल ही फ्लैट मिली और उसके बाद में मार्केट इसी रेंज में रह गया। हमारा प्लान था Nifty को 800 के ऊपर निकलते छोटी क्वांटिटी में बाय करेंगे, 850 के ऊपर और बाइंग साइड में जाएंगे। 800 भी क्रॉस नहीं कर पाया तो हमारा जो बाय का trade है वो तो बनता ही नहीं है। बट सेलिंग साइड बात करें तो 700 के नीचे सेल का प्लान किए थे, नो डाउट ये 12-1 बजे के आसपास सेलिंग के लिए आया, 700 के नीचे निकला। बट जैसा मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि कोई लेवल अच्छे से ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन trade ले रहे हो, 5-10 मिनट 15 मिनट सस्टेन होने का वेट करो। पहली 15 मिनट की कैंडल जैसे ही क्लोज की, अगले 5 मिनट के अंदर ही मार्केट आपको सपोर्ट के ऊपर आते हुए दिखाई दिया, जिसका मतलब है कि वो ब्रेकडाउन फेल हो सकता है। मार्केट ब्रेकडाउन ब्रेकआउट trade कर लेने का एक सिंपल तरीका बताता हूँ। 15 मिनट के लेवल पे अगर मार्केट ने नीचे ब्रेक किया है तो उसके अगले 5 से 10 मिनट तो एटलीस्ट उसको होल्ड करने दो। उसके अगली ही 15 मिनट टोटल पूरी ऊपर आ गई तो वो ब्रेकआउट ब्रेकडाउन फेल होने वाला है। इसी के साथ में 700 के नीचे हमको Nifty में सेल trade नहीं मिला और इसी के साथ जो दिन को 700 के नीचे क्लोजिंग देके गया ये एक trade बनता है। बट यहाँ पर क्लोजिंग है तो आप अगर एक बीटीएसटी trade लेके भी गए हो सेलिंग में Nifty के अंदर 19,700 के नीचे तो आपका स्टॉप लॉस करीब 760 के आसपास होना चाहिए। अभी कल अगर 19,760 के ऊपर निकलता है तो आपको वो trade एग्जिट कर देना चाहिए अगर कोई होल्ड करके गया तो, ठीक है। और BankNifty की बात करें तो BankNifty में 45,900 के ऊपर सेल, 45,900 के नीचे सेल trade प्लान था, कोई मोमेंटम हमें खास मिली नहीं है। यहाँ पर भी देखो 900 के नीचे निकलने की कोशिश किया, 15 मिनट के अंदर ही ऊपर आ गया, तो एग्जैक्टली वही एग्जीक्यूशन बनता है जो Nifty में, जहां पर नीचे ब्रेकडाउन फेल हो रहा है तो वो हमें trade नहीं करना है। एटलीस्ट 5 से 10 मिनट 15 मिनट होल्ड करने का वेट करना है। दिन को भी ये 900 के नीचे नहीं निकल पाया, उसी तरह छियालीस दो सौ के ऊपर भी ये टोटली बिल्कुल भी कोई मोमेंटम नहीं दिया। टोटली मार्केट साइडवेज रहा। Nifty में हम वापस चलें, कल क्या लेवल्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके पास एक चैनल बनता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। ये पैरेलल चैनल मैं यहाँ पर ड्रॉ करूंगा। काफी लोगों को ये मेरे पास मैसेज आ रहा था कि सर ये वेज पैटर्न तो नहीं है, इसका ब्रेकआउट जैसे ऊपर ही आता है। अभी मैं वेज पैटर्न के ऊपर काफी वीडियोस डाल रहा हूँ Instagram पे, तो ये वेज नहीं है, ये क्लियर कट हमें यहाँ पर जो है चैनल दिखाई दे रहा है। आप इस चैनल को देखोगे ऊपर ब्रेक करने की कोशिश की बट फेल होकर नीचे आ गया। अब ये चैनल के ऊपर ब्रेकआउट मिला या नीचे ब्रेकआउट मिला हम इसको trade कर सकते हैं, बट इसी जगह पे अगर ये वेज पैटर्न होता, फॉलिंग वेज होता तो हम इसको ऊपर की तरफ ही trade करते, दोनों में फर्क होता है। इसलिए मैं कहता हूँ टेक्निकल एनालिसिस प्राइस एक्शन जब आप सीखते हो तो उसके काफी रूल्स बदल जाते हैं जिनको आपको अलग तरीके से अलग रूल्स के साथ सीखने की जरूरत होती है। अभी ये नॉर्मल फॉलिंग चैनल है हमारे पास, इसका ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कहीं भी आ सकता है और अगर नीचे ब्रेकडाउन आया तो ये मान के चलो कि 650 के नीचे ये आपको एक मोमेंटम मेरे हिसाब से कल दे सकता है। 650 के नीचे अगर 5-10 मिनट सस्टेन करके निकलता है, मॉर्निंग की एक कैंडल यहीं पर बनती है, फ्लैट क्लोज ओपनिंग आती है यहाँ पर, मान के चलो कि Nifty यहाँ पर आपको ये 600 से 700 के बीच में ओपनिंग देता है।
साढ़े छः सौ के नीचे क्रॉस करता है आपको 50 पॉइंट का trade मिल जाएगा, 19,600 तक की आपको एक 50 पॉइंट की मोमेंटम मिलेगी। 600 के नीचे और निकलता है तो ओपन टारगेट हो जाएंगे 19,500 तक हम सेलिंग प्लान करके चलेंगे 600 के नीचे, ठीक है। अगर मार्केट ऑलरेडी गैप डाउन दे रहा है तो ये चैनल के बीच में देखो, गैप डाउन के अंदर ये चैनल जो है यहाँ पर फिर से सपोर्ट या हैमर वगैरह देके वापस से ऊपर आ सकता है। ओनली एंड ओनली हमें फ्लैट ओपनिंग मिल रही है साढ़े छह सौ से सात सौ के बीच में और साढ़े छह सौ को फिर ब्रेक कर रहा है कैंडल में, तो हम trade में जाएंगे। अदरवाइज ऑलरेडी एक गैप डाउन आ रहा है तो हम वेट करेंगे। गैप डाउन के अंदर हम क्या कर सकते हैं, ये चैनल के आसपास जैसे 600 625 के आसपास तक गैप डाउन आ रहा है, यहाँ पर कोई हैमर दे रहा है तो हम इसको बाइंग के लिए उठाने की कोशिश कर सकते हैं। अगर मार्केट नीचे निकल ही नहीं रहा है, गैप अप ओपनिंग आ रही है, गैप अप ओपनिंग में जैसे आज ये ऊपर चैनल के ऊपर निकलने का ट्राई किया है, कल भी सेम करता है, तो यहाँ पर हम बाइंग साइड में जाएंगे। मेरे हिसाब से 750 760 का जो स्टॉप लॉस मैंने आपको दिया है, जिन्होंने 700 के नीचे सेल करके गए पोजिशनली, तो ये 760 के आसपास आपका स्टॉप लॉस, जिन सेलर्स का स्टॉप लॉस है उसके ऊपर निकलते ही हम यहाँ पर बाइंग साइड में शिफ्ट हो जाएंगे। अगर मार्केट यहाँ पर एक गैप अप ओपनिंग देता है, गैप अप ओपनिंग की जगह या फिर फ्लैट ओपनिंग देके ऊपर कैंडल में निकलता है, या फिर आप इसको नीचे नहीं उठा पाते हो बाय करने के लिए, तो आपको बाय trade करना है 19,760 के ऊपर। 760 के ऊपर आपको एक trade मिलेगा। पहला टारगेट मेरे हिसाब से आपका 19,820 का होना चाहिए, दूसरा टारगेट 19,850 का, 850 के ऊपर फिर अगेन 900 950 तक ये इजीली बुलिश है। 760 के ऊपर ही बाइंग साइड में जाएंगे, उससे पहले नहीं जाएंगे। उससे पहले बाय करना है तो ओनली गैप डाउन में ही एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, ठीक है। अभी हम यहाँ पर देख लेते हैं BankNifty को 45,900 के आसपास ही अभी भी हमें क्लोजिंग मिली है। ऊपर से आपके पास ये जो है एक ट्रेंड लाइन बनती हुई क्लियरली दिखाई दे रही है, मैंने सही से ड्रॉ नहीं करी, आप कर लेना इसको। अगर ये ऊपर ब्रेक करता है अभी 46,100 के ऊपर, 46,100 के ऊपर हम trade में चले जाएंगे। कल हमारा प्लान था 46,200 के ऊपर जाएंगे, नहीं निकल पाया आज के दिन, बट अभी ये ट्रेंड लाइन बन चुकी है 46,100 से लेकर 46,100 से लेकर 45,850 तक आपके पास एक रेंज है। 850 के नीचे आप सेलिंग में जाओ, 46,100 के ऊपर BankNifty में आप बाइंग में जाओ। दोनों तरफ आपको डेढ़ दो सौ पॉइंट के मोमेंटम इजीली देखने को मिल सकती है, क्योंकि आज ये करीब दो घंटे तक एक ही रेंज में फंसा रहा। कल अगर फ्लैट ओपनिंग या छोटा सा गैप अप मिलता है, 46,100 के ऊपर निकलता है तो डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट के लिए बाइंग साइड में जाएंगे। 46,100 के ऊपर पहला टारगेट 46,250, दूसरा टारगेट 46,300, 350 का। 400 टूटता है, 46,400 टूटता है तो no doubt clearly super bullish है, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ पर नीचे ब्रेक करता है, 850 के नीचे निकलता है, 45,850 को नीचे ब्रेक करता है BankNifty, तो यहाँ पर एक सेल trade बनेगा। 45,850 के नीचे पहला टारगेट 45,700 का, दूसरा टारगेट 45,600 का होना चाहिए। यहाँ तक हम सेल कर सकते हैं। 600 के नीचे निकला तो थोड़ा सा और स्ट्रांगली सेलिंग साइड व्यू हो जाएगा। 600 के नीचे BankNifty और अच्छी गिरावट दिखा सकता है, जैसे कल मैंने आपको वीकली एनालिसिस वीडियो में बताया था। ऑलरेडी मार्केट में एक बहुत बड़ी गैप अप ओपनिंग आ रही है, तो ये 200 से 250 का लेवल आपका रेजिस्टेंस बनेगा। इतने बड़े गैप अप में रेजिस्टेंस ब्रेक होते हैं तो trade नहीं करना चाहिए, उसके आसपास आपको शूटिंग स्टार वगैरह मॉर्निंग में देखना है।
थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग फिर से ट्राई कर सकते हैं। अगर ऑलरेडी एक गैप डाउन आ रहा है तो गैप डाउन के अंदर ये साढ़े आठ सौ का लेवल ट्रैप कर सकता है, तो वापस से वेट करेंगे। गैप डाउन में क्या कर रहा है, साढ़े आठ सौ नौ सौ इंपॉर्टेंट है। ऊपर से जो ट्रेंड लाइन आ रही है गैप डाउन में क्या इसको टच करने जा रहा है या गैप डाउन में डायरेक्टली नीचे गिर रहा है, तो वेट करके ही trade लेंगे। कोई प्राइस एक्शन ऐसा पैटर्न बनने देंगे, ऐसा कोई पैटर्न बनने देंगे, उसके बाद में गैप डाउन के अंदर trade करेंगे। चलिए Nifty फिन को भी देख लेते हैं। अभी Nifty फिन में बीस पाँच सौ के आसपास हमें क्लोजिंग मिली है, ठीक है। एक रेंज बना के गया है, दो घंटे तक BankNifty की तरफ साइडवेज था। अगर फ्लैट ओपनिंग या छोटी सी गैप अप ओपनिंग है, 20,560 के ऊपर निकलता है, जो ये रेंज बनी है इसके ऊपर यहां पर निकलता है, आपको एक बाय trade मिलेगा। 20,640 आपका पहला टारगेट होना चाहिए अराउंड इन लेवल्स के आसपास तक। 640 ब्रेक होता है तो 20,700 भी आपको देखने को मे भी मिल जाए, ऊपर ब्रेकआउट आ जाए तो कल expiry है, Nifty फिन ऊपर की तरफ एक बड़ी मोमेंटम दे सकता है। पहला टारगेट 560 के ऊपर 640, 640 के ऊपर 700 तक का टारगेट, अच्छा मूव हमको मिल सकता है। मार्केट दो दिन ऑलरेडी वॉलेटिलिटी क्रिएट कर दिया है। अगर ये रेंज नीचे की तरफ ब्रेक होती है, ऊपर ब्रेक ना होके, तो नीचे की तरफ लेवल है 20,470 का, बट 470 के नीचे हम सेल नहीं करेंगे। हमें सेल करना है तो हम करेंगे 450 के नीचे क्लोज होने के बाद में। देखो यही ट्रैप वाली चीजें होती है, जैसे ये रेंज आज ब्रेक हो रही है, 470 के नीचे ब्रेक हो जाएगी, बट कल से हमने सपोर्ट ड्रॉ करके रखा था भाई 450 हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है Nifty फिन में, तो 450 ब्रेक होगा तभी सेल करना है। 470 पे सेल करोगे, 450 450 पे आएगा, यहां पर बाउंस लेके ऊपर भाग सकता है, ठीक है। तो इस चीज का ध्यान रखना है, सपोर्ट रेजिस्टेंस एक्यूरेट भी होने चाहिए, लेवल्स उसी के हिसाब से trade किए जाते हैं। साढ़े चार सौ, फोर फिफ्टी, twenty thousand four fifty जब तक इसके ऊपर है बाय trade बनना चाहिए। कोई हैमर वगैरह दिखता है 450, 460, 470 के आसपास बाय कर सकते हो, ऊपर आता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर 450 नीचे ब्रेक होता है तो एक सेलिंग कंटिन्यू होगी। 20,450 के नीचे 5-10 मिनट सस्टेन कर गया Nifty फिन, तो आपको एक मोमेंटम सीधी सीधी मेरे हिसाब से बड़ी मोमेंटम पहले 20,350 और 300 तक की भी देखने को मिल सकती है Nifty फिन में। साढ़े चार सौ के डेढ़ सौ पॉइंट नीचे, 560 के डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर बुलिश साइड की एक मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। और ये हमारे लिए जीरो टू हीरो कब बनेगा, जब मार्केट खुल के 12 बजे तक इसी के बीच में साइडवेज हो जाए, 12 बजे, साढ़े ग्यारह, बारह बजे बाद में ब्रेकआउट दे रहा है 560 को, या फिर नीचे ब्रेक कर रहा है 450 को साढ़े ग्यारह बारह बजे बाद, तो ये बहुत ही अच्छा trade बन सकता है। मोमेंटम expiry के जो जीरो टू हीरो होती है वो आपको 12 बजे बाद देखने को मिल सकती है। बट ऑलरेडी एक गैप अप ओपनिंग आ गई, तो जो कॉल राइट करके बैठे हैं साढ़े छह सौ सात सौ के आसपास, यहाँ सेल करके बैठे हैं कॉल को, यहाँ सेल करके बैठे हैं, इधर 600 पे सेल करके बैठे हैं, एक बहुत बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई, तो प्रीमियम इनको फिर से सेल करने के लिए बहुत अच्छा मिलेगा। ये वापस से पोजीशन को मैनेज करके थोड़ा सा साइडवेज टू डाउन ट्रेंड ही करवा देंगे। एक बहुत बड़े गैप अप में बाइंग में नहीं जाना, एक बहुत बड़े गैप डाउन में सेलिंग में नहीं जाना। अगर ये रेंज ब्रेक होती है कैंडल्स में तो आपको कल एक अच्छा ट्रेंडिंग डे Nifty फिन में देखने को मिल सकता है। चलिए स्टॉक्स देख लेते हैं। पहला स्टॉक है हमारे पास HDFC bank. Daily candle में ही हम सीधा जाएंगे। डेली कैंडल में क्या कर रहा है, आज टोटली एक लॉन्ग लेग डोजी दिखाई दिया है। 1670 का सपोर्ट बना हुआ है, 1670 के नीचे आपका एक सेलिंग बनता है HDFC बैंक के अंदर। ऊपर की बात करें तो 1690 के ऊपर आपका एक बाइंग भी बनता है। इन दोनों लेवल को मार्क करके रख लो, इसके ऊपर या नीचे एक डेढ़ परसेंट की मोमेंटम के लिए आप प्ले कर सकते हो। आईसीआईसीआई बैंक ऊपर आपको यहाँ पर दिखाई दिया है आज एंगल्फिंग बेयरिश पैटर्न, बट अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है। कल ये दो दिन का जो लो है सेम है, इसके नीचे निकले 990 के नीचे निकलता है तो हम इसके नीचे आईसीआईसीआई बैंक को सेल कर सकते हैं। 990 के नीचे मे बी थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ जाए तो इंट्राडे में एक परसेंट के लिए सेलिंग साइड जाओ, अदरवाइज बुलिश है। आज के हाई के ऊपर और अच्छी मोमेंटम दे देगा, 1010 के ऊपर आपको अगेन एक मोमेंटम देखने को मिल सकती है, बाइंग साइड कंटिन्यू हो सकता है। नेक्स्ट स्टॉक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक एक शूटिंग स्टार देखने को मिला है और मैं कभी भी हाई के लेवल्स पे आसपास जब भी शूटिंग स्टार मिलता है उनको मिस नहीं करता हूं, उनको trade जरूर करता हूं। अगर कल ये फ्लैट ओपनिंग देके 968 के नीचे निकलता है, मेरे हिसाब से एक trade लेना चाहिए। 968 के नीचे पहला टारगेट इंट्राडे 960, दूसरा टारगेट 955, 955 के नीचे निकलता है तो और सेलिंग भी आपको एक्सिस बैंक में देखने को मिल सकती है। इंट्राडे के अंदर बाइंग साइड में फिलहाल नहीं जाएंगे जब तक 990 ऊपर ब्रेक नहीं होता। नेक्स्ट स्टॉक है कोटक बैंक। कोटक बैंक आप देखोगे सरप्राइजिंगली होगा थोड़ा आपके लिए, क्योंकि मैं काफी टाइम से बोल रहा हूं, दो ढाई तीन महीने से जो लोग मेरा एनालिसिस कोटक बैंक का देख रहे हैं उनको मैं बार बार बता रहा था भाई मैं हर trade में सेलिंग साइड जाऊंगा, यहां पर बायर ट्रैप बहुत अच्छे से हो सकता है। आज इकलौता मार्केट में सेलिंग नहीं आई है, पर कोटक बैंक एक इकलौता स्टॉक है जिसके अंदर आपको चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली है, इंट्राडे trade में मिले। इसके बाद में रिलायंस भी गिरा है, पर कोटक बैंक को देखो जितना ऊपर गया दो तीन दिन में मार्केट ने जो रैली Nifty ने बीस हजार तक दी, कोटक बैंक जितना ऊपर गया करीब करीब दो दिन के अंदर ही, एक दिन के अंदर ही ये आपको उतना गिरता हुआ दिखाई दिया। इसलिए कहता हूं जब तक कॉन्फिडेंस नहीं आया ना, बाय trade मार्केट को देख के नहीं लेना चाहिए। मेरा कोटक बैंक में एनालिसिस ये था, ऊपर बेचने को मिले तो बेचूंगा। हालांकि मैंने इस trade को अभी सेल नहीं किया, थोड़ा और ऊपर चाहिए था मुझे 2000 राउंड नंबर के आसपास, बट एनालिसिस बिल्कुल सही हुआ। जितने लोग बाय नहीं किए होंगे एटलीस्ट उनका पैसा तो बचा। अभी कोटक बैंक का एनालिसिस क्या होना चाहिए, अगर फ्लैट ओपनिंग मिलती है सेलिंग कंटिन्यू हो सकती है। अट्ठारह के नीचे ये सेलिंग इंट्राडे में कंटिन्यू हो सकती है। इसके नीचे आपको सीधी मोमेंटम अट्ठारह सौ पैंसठ, अट्ठारह सौ चालीस तक की एक मोमेंटम आपको सेलिंग साइड देखने को मिल सकती है। बाइंग का कोई सिनेरियो नहीं है, जैसा पिछले दो महीने से बोल रहे हैं, अभी भी कोटक बैंक में बाइंग का कोई सिनेरियो नहीं है। रिलायंस, रिलायंस आप देखेंगे थोड़ा सा साइडवेज ही रह गया, एक गैप डाउन दिया, साइडवेज ही रह गया। डेली कैंडल आपको थोड़ा सा कम समझ में आ रही होगी रिलायंस में, क्योंकि डीमर्जर के कारण चार्ट एडजस्टमेंट थोड़े से हुए हैं, बट इंट्राडे के हिसाब से हम इसको देख सकते हैं चार्ट्स को। यहाँ पर आप देखेंगे साइडवेज ही मोमेंटम है, चौबीस सौ सत्तासी के आसपास है। कल आपको सेलिंग का टारगेट इसके नीचे दिया था पच्चीस सौ बीस के नीचे, पर इतना बड़ा गैप डाउन खुला तो कोई trade करने का मतलब नहीं बनता। बट यहाँ पर अभी ऊपर पच्चीस सौ पंद्रह के ऊपर निकलता है इंट्राडे में, फ्लैट ओपनिंग देके 2515 के ऊपर निकलता है, आपको एक इंट्राडे trade बाय करने के लिए जरूर मिल सकता है। सीधी 2550 तक की पैंतीस एक पॉइंट के मोमेंटम आपको रिलायंस में देखने को मिल सकती है। सेलिंग साइड फिर से जाना है तो चौबीस सौ पचहत्तर के नीचे रिलायंस और वीक हो सकता है, इसके नीचे और सेलिंग देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट स्टॉक है टीसीएस। टीसीएस आप देखेंगे कहीं ना कहीं चौंतीस सौ के लेवल के आसपास अभी भी क्लोज हुआ है, सस्टेन कर रहा है, बड़ी बात है, इतनी गिरावट नीचे आने के बाद भी सस्टेन कर रहा है, अच्छी बात है। अभी मेरे हिसाब से इसके अंदर आपको बाय तभी करना चाहिए जब कल ये इन दोनों डेज का हाई ब्रेक करे। करीब करीब ये मान के चलो इसका लेवल निकलेगा चौंतीस सौ तीस, थ्री फोर थ्री जीरो के ऊपर जब टीसीएस निकले तभी बाय करना, उससे पहले वेट करना। अगर नीचे की तरफ आपको सेल करना है तो आज का जो लो लगा है तैंतीस सौ तिरानवे, तैंतीस सौ सत्तर के आसपास, डबल थ्री सेवन जीरो के नीचे आप टीसीएस को सेल कर सकते हो। थ्री फोर थ्री जीरो के ऊपर आप टीसीएस को बाय भी कर सकते हो। दोनों साइड डेढ़ दो परसेंट का इंट्राडे मोमेंटम आपको मिल जाएगी। इन्फोसिस टोटली साइडवेज रहा है, इन्फोसिस को मैं ट्रैक कर रहा हूँ, कब गैप फिल करने के लिए ये ऊपर निकले उसके हिसाब से trade करूँ। दो दिन का हाई बना है तेरह सौ पचास का प्राइस, तेरह सौ पचास के ऊपर इंट्राडे ब्रेकआउट मिलते ही आप trade ले सकते हो। पहला मोमेंटम आपको तेरह सौ पैंसठ तक का, दूसरा मोमेंटम तेरह सौ अस्सी तक का देखने को मिल सकता है इंट्राडे के अंदर। आई होप आपको लेवल समझ में आए होंगे। If you like this video please click on like button and subscribe the channel. Thank you.